Hello beautiful parents, आप सभी का mom on board में स्वागत है। मैं हूं शर्वरी। आज का हमारा टॉपिक है ये बहुत ही अच्छा है। जब एक लेडी pregnant होती है तो बहुत सारी खुशियां आती है, पूरा घर खुशियों से झूमने लगता है। बट उसके साथ साथ हमारे सराउंडिंग में, हमारे इर्द गिर्द, हमारे रिलेटिव्स, हमारे आस पड़ोस के लोग हमें बहुत सारे सजेशंस देते हैं। वो pregnant लेडी को लगता है कि मैं क्या करूं, क्या नहीं करूं, क्या सही है, क्या गलत है, उसमें बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन हो जाता है। तो आज का हमारा वीडियो है pregnancy myths के बारे में। जी हाँ, pregnancy में जो बहुत सारी चीज़ें बताई जाती है उसमें से कुछ चीज़ें सही होती है जो हमें फॉलो करनी चाहिए, बट बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है जो केवल मिथ होती है, उनको कोई साइंटिफिक बैकग्राउंड नहीं होता है, उनमें कोई भी आधार नहीं होता, ना कि वो चीज़ें किसी भी तरीके से प्रूव कर सकते हैं, उसे कहते हैं pregnancy myths. हाँ, pregnancy myths बहुत सारे हैं। आज के वीडियो में मैं कॉमन मिथ्स कवर करने वाली हूँ, because ये मिथ्स का जो वीडियो है ये हम 3 पार्ट में डिवाइड करेंगे। आज का है कॉमन मिथ्स, उसके बाद का आएगा फूड रिलेटेड myths, pregnancy में क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए, एंड थर्ड पार्ट आएगा ग्रहण को लेके, pregnancy और ग्रहण, ये दोनों चीज़ों में बहुत ज़्यादा मिथ्स है, बहुत ज़्यादा चीज़ें कही जाती है, ये हम थर्ड वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं कि आज देखते हैं कि कॉमन myths pregnancy में क्या क्या होती है। सबसे पहला मिथ, जब एक pregnant लेडी सोती है और उसको अगर करवट बदलनी है तो उसे कहा जाता है कि आप खड़े हो जाओ और फिर करवट बदलो, अदरवाइज जो बेबी का अम्बिलिकल कॉर्ड है वो उसके नेक के अराउंड आएगा। It's a totally myth, इसमें कोई भी साइंटिफिक बैकिंग नहीं है, इसमें कोई भी तथ्य नहीं है, because umbilical cord जो है वो बेबी का अब हमारे यूटेरस में होता है। जब बेबी मूवमेंट करेगा, उसने मूवमेंट करते करते लुक फॉर्म कर लिया और उसके अंदर उसकी नेक डाल दी, तो एनीवेज वो अम्बिलिकल कॉर्ड उसके नेक के अराउंड आएगा ही, उसमें आपका कोई भी हाथ नहीं है। और अगर आप रात में जब भी करवट बदलनी है तब भी आप उठोगे फिर करवट बदलोगे तो ये एक रात में एक्सरसाइज होगी और उसके अलावा कुछ नहीं होगा और आपकी नींद भी खराब हो जाएगी। Then second is baby colour. Baby colour को लेके बहुत ज़्यादा क्यूरियोसिटी होती है, बहुत ज़्यादा ईगरनेस होता है।
लेडीज़ को लगता है, घर वालों को लगता है मेरा बेबी बहुत गोरा होना चाहिए, मेरा बेबी बहुत फेयर होना चाहिए, बहुत पिंकिश होना चाहिए। जी नहीं, ये हमारे टोटली जेनेटिक पे डिपेंड करता है। हम क्या खाते हैं क्या नहीं खाते इस पे ये कोई भी डिपेंड नहीं होता। जैसे बोला जाता है कि अगर आपको गोरा बेबी चाहिए तो आप सुबह सुबह उठ के वाइट सफ़ेद चीज़ खाइए, जैसे coconut हो गया, फिर rasagulla हो गया, इसकी वजह से मेरा बेबी गोरा होगा। जी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। Then केसर को भी बोला जाता है कि आप केसर दूध में डाल के पी लीजिए, फिर आपका बच्चा कश्मीरी बच्चों जैसा गोरा गोरा हो जाएगा। नहीं, ये टोटली मिथ है, ऐसा कुछ नहीं होने वाला। और ब्लैक कलर को अवॉइड करने के लिए बोलते हैं कि अगर आपने Black grapes खा लिए या फिर आपने Iron टैबलेट ले ली तो आपका बेबी काला होगा। जी नहीं, बल्कि Iron तो आपके बॉडी में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है pregnancy और बिफोर pregnancy, जैसे मैंने मेरे पहले के वीडियो में बोला है। तो ये बेबी का कलर किसी भी चीज़ के ऊपर डिपेंड नहीं रहता, ये पूरा जेनेटिक पे डिपेंड रहता है। उसके मदर, उसके फादर, उसके ग्रैंड पेरेंट्स के कलर कैसे है वैसे ही बेबी कलर लेगा। तो ये पूरा का पूरा मिथ है। Then third is बोला जाता है एपिगैस्ट्रिक पेन, जिसको हम एसिडिटी भी बोलते हैं, कि बोला जाता है अगर बेबी को बहुत ज्यादा बाल है तो मम्मी को, मदर को उतना ही ज्यादा एसिडिटी होगा। जी नहीं, ये बिल्कुल भी गलत है। एपिगैस्ट्रिक पेन, एसिडिटी ये बहुत कॉमन फिनोमिनन है, pregnancy में हर एक लेडी को होता है। ये क्यों होता है? Because ये एसिड रिफ्लक्स की वजह से होता है। अगर हमने बहुत ज्यादा स्पाइसी खा लिया, बहुत ज्यादा ऑयली खा लिया या फिर ओवर ईटिंग कर ली तो उसकी वजह से भी एसिड रिफ्लक्स होता है। Then fourth is very important जो है बेबी जेंडर को लेके। जी हाँ, जब एक घर में लेडी pregnant होती है तो सारे लोग घर वाले वो बेबी क्या होगा, लड़का होगी लड़की होगी, ये फिर उसका कोई कैलेंडर देख लो या फिर उसके बेबी मदर के एब्डोमेन का एरिया देख लो कैसा है, उसके हिसाब से देख लेंगे, या फिर उसकी अगर pregnancy की ड्यू डेट नजदीक आ रही है उसके ऊपर से कैलकुलेशन करते हैं। जी नहीं, ये टोटल सरासर गलत है। बोला जाता है कि अगर pregnancy प्रोलॉन्ग्ड हो गई तो फिर उसको गर्ल होगी और अगर pregnancy अर्लियर हो गई then उसको बॉय होगा। जी नहीं, ये टोटली मिथ है। हम कब डिलीवर करते हैं ये हमारे साइकिल के ऊपर डिपेंड है। अगर आपकी 28 डे की मेंस्ट्रुअल साइकिल थी कंसीव करने से पहले तो आपकी डिलीवरी पहले होगी। अगर आप 28 डे की साइकिल से ज्यादा टाइम लेते हैं, किसी किसी की 30-35 डेज भी होती है, तो आपकी pregnancy प्रोलॉन्ग होगी। ये साइंटिफिक रीजन है। हम pregnancy के डिलीवरी ड्यू डेट के हिसाब से कुछ भी कैलकुलेट नहीं कर सकते।
Then baby gender का दूसरा क्राइटेरिया बोला जाता है कि size of the abdomen of pregnant lady का जो पेट का एरिया वो कैसे है। अगर उसने लो कैरी किया है, अगर उसका पेट पूरे का पूरा सामने है तो वो बॉय होगा। अगर उसका पेट सामने नहीं है, थोड़ा पीछे की तरफ है और पूरा सराउंडेड है, then उसको गर्ल होगी। जी नहीं, वुमन का पेट, pregnant लेडी का पेट वो कैसे कैरी होता है डिपेंड होता है उसका बॉडी टाइप कैसे है, उसकी कौन सी प्रेग्नेंसी है। मीन्स अगर उसका सेकंड प्रेग्नेंसी है तो फिर फर्स्ट प्रेग्नेंसी की वजह से भी वो लो कैरी करेगी, because उसके मसल्स जो फर्स्ट प्रेग्नेंसी में उसने बेबी कैरी किया उसकी वजह से वीक हो जाएंगे और वो अपने आप पेट नीचे आएगा। तो पेट नीचे है या ऊपर है या पूरा सामने है या फिर पूरा सराउंडेड है, इससे बेबी जेंडर हम नहीं पता कर सकते। Then baby gender का थर्ड है कि फूड क्रेविंग्स। हाँ, pregnant लेडी क्या खाती है इसको भी बहुत ज्यादा ऑब्जर्व किया जाता है। अगर उसने बहुत ज्यादा उसको क्रेविंग्स है स्वीट फूड्स की तो बोला जाता है कि उसको गर्ल होगी। नहीं। और अगर उसने स्पाइसी या फिर सॉल्टन मीन्स कुछ तीखा खाने की बहुत ज्यादा इच्छा है तो उसको लड़का होगा। जी नहीं, ये टोटली टोटली मिथ है। ये डिपेंड करता है कि उसको क्या खाने की इच्छा हो रही है। भाई ये नेचुरल थिंग है, उसकी प्रेग्नेंसी है, कुछ उसको कुछ अलग अलग खाने की चीज होती है। ऐसी बहुत सारी लेडीज होती है जो सब खाती है, तीखा भी खाती है, मीठा भी खाती है, वो सब अच्छे से डाइजेस्ट कर लेती है। हम फूड क्रेविंग से पता नहीं कर सकते कि उसके पेट में लड़का है या लड़की है, ये टोटली मिथ है। Then उसके बाद सेवंथ मिथ है कि एक्सरसाइज। बोला जाता है कि प्रेग्नेंसी में pregnant लेडीज ने बहुत ज्यादा एक्सरसाइज नहीं करना चाहिए। ये टोटली गलत है। आपको बिफोर प्रेग्नेंसी भी एक्सरसाइज करना है एंड इन प्रेग्नेंसी भी आपको एक्सरसाइज करना है। सिर्फ एक्सरसाइज करने का तरीका सही होना चाहिए, आपने उस एक्सपर्ट से एक्सरसाइज सीखनी है फिर बाद में करनी है, ताकि कुछ आपको हार्म ना पहुंचे और अल्टीमेटली आपके बेबी को भी। तो प्रॉपर फिजियोथेरेपिस्ट है, उनके पास जाइए, एक्सरसाइज कीजिए। प्रेग्नेंसी में बोला जाता है जितना आप एक्टिव रहोगे, जितना आप काम करोगे, जितना आप एक्सरसाइज करोगे, उतनी ही आपकी डिलीवरी इजी होगी। तो ऐसा नहीं है कि एक्सरसाइज करना बुरी बात है, मीन्स आपको 9 के 9 महीने बस बैठना है, बेड रेस्ट करना है, डॉक्टर ने कुछ बोला भी नहीं है बट फिर भी आप बेड रेस्ट कर रहे हो, क्या होगा, आपका सिर्फ वेट गेन होगा और कुछ नहीं होगा। तो एक्सरसाइज बल्कि अगर हम रेगुलरली नहीं करते हैं तो हमें प्रेग्नेंसी में बोला जाता है कि एटलीस्ट वॉक करो। मुझे मेरे टाइम पे खुद 5 किलोमीटर्स पर डे वॉक बोला था डॉक्टर ने। ये बहुत अच्छा होता है, जैसे मैंने पहले भी बोला है मेरे पहले वीडियो में ये ब्लड सर्कुलेशन बहुत अच्छे से करता है यूटेरस में, अल्टीमेटली आपके बेबी को भी बहुत अच्छा ब्लड सप्लाई होता है, उसकी भी बहुत अच्छी ग्रोथ होती है। तो आपको एक्सरसाइज करना है। Then 8 myth है, आठवां मिथ है कि बोला जाता है pregnant लेडी ने दो लोगों का खाना खाना है। अरे भाई, उसको नहीं लगती है भूख, क्यों ठूस ठूस के खाना है दो लोगों का? ये सरासर गलत है। प्रेग्नेंसी में जी हाँ जरूर एक्स्ट्रा फूड की हमें जरूरत होती है, बट वो कितना, 300 टू 400 कैलोरीज ये सफिशिएंट है। हमें क्वांटिटी डबल नहीं करनी है। pregnant लेडी क्या खाती है ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्वांटिटी के बजाय क्वालिटी पे ध्यान दीजिए, ये बहुत ज्यादा इफेक्टिव रहेगा आपके लिए और आपके बेबी की डेवलपमेंट के लिए। तो हमें डबल खाना है ये सरासर मिथ है। आपको जितना चाहिए आप उतना खाओ, अच्छा खाओ, हेल्दी खाओ and 300 to 400 calorie sufficient. आप ठुस ठुस के ज्यादा खाओगे तो फैट्स जाएंगे बॉडी में और आपका शेप बढ़ेगा, आपका वेट बढ़ेगा, डिलीवरी में और ज्यादा प्रॉब्लम हो जाएंगे। तो ये सरासर मिथ है। हमारा नाइन्थ मिथ है कि प्रेग्नेंसी में बोला जाता है कि pregnant लेडी के बेडरूम में बहुत अच्छे अच्छे क्यूट क्यूट बेबी के पिक्स लगाइए, मीन्स आपका बेबी भी वैसे ही क्यूट होगा, गोरा होगा, बहुत अच्छा होगा। जी नहीं, ऐसा नहीं होता है। बेबी कैसा होता है ये डिपेंड होता है पूरा माँ और बाप के लुक्स पे। बस पेरेंट्स ही इंपॉर्टेंट है, ग्रैंड पेरेंट्स इंपॉर्टेंट है, जेनेटिक्स इंपॉर्टेंट है। कौन से जीन्स pregnant लेडी के बॉडी में जा रहे हैं वो पूरा बेबी का कलर, उसका हेयर्स, उसका लुक्स ये डिसाइड करेंगे। बाकी के कोई भी पैरामीटर ये डिसाइड नहीं कर सकते। हाँ, क्या करेंगे ये, अगर आप पिक्चर लगाते हो तो ये एक pregnant लेडी को अच्छा फील कराएगा, पॉजिटिविटी लाएगा, उसको अच्छा लगेगा वो बेबीज के, क्यूट बेबीज के फोटो देख के। आप उतना कर सकते हो, बट ऐसा एक्सपेक्ट मत करो कि वो फोटो जैसे लगाया है वैसे ही मेरा बेबी होगा। जी नहीं, ये सरासर मिथ है। Then हमारा 10वां मिथ है कि प्रेग्नेंसी में हमें बहुत ज्यादा घी खाना है। क्यों? क्योंकि हम जितना ज्यादा घी खाएंगे उतना हमारा बेबी बहुत अच्छे से स्लाइड डाउन होगा डिलीवरी में। जी नहीं, ये बिल्कुल भी सही नहीं है। घी क्या है? Ghee is nothing but a fat. ये फैट है, आपको इसकी जरूरत नहीं है। खाइए, थोड़ी मात्रा में खाइए। हमें भी जब लेडी pregnant नहीं होती तो घी अच्छा ही लगता है, थोड़ा खाना it's okay, but आप बहुत ज्यादा खाओगे उसका कोई भी यूज नहीं है। ये बॉडी में सिर्फ और सिर्फ फैट्स देंगे, उसकी वजह से आपका वेट गेन होगा। घी हमें बहुत ज्यादा नहीं खाना है प्रेग्नेंसी में।
उसके बाद हमारा 11th myth, ये बोला जाता है कि pregnant लेडी के घर में कैसी हिस्ट्री है। अगर उसकी माँ की डिलीवरी बहुत अच्छे से हुई है, स्मूथ हुई है, उसको कोई तकलीफ नहीं हुई है, मीन्स उस लेडी को भी जो pregnant है उसको भी कोई तकलीफ नहीं होगी, उसकी भी pregnancy बहुत स्मूथ जाएगी। <laughs> नहीं, ऐसा नहीं होता है, ये टोटली मिथ है। जो लेडी pregnant है उसका बॉडी टाइप कैसा है, उसकी फिजियोलॉजी कैसी है, उसके बॉडी में कौन से तत्व सही है कौन से कम है, उसकी बॉडी कैसे रिस्पॉन्ड करेगी pregnancy में, ये पूरा उसके ऊपर डिपेंड है, ना कि उसके फैमिली बैकग्राउंड पे। ये कोई हेरिडिटरी नहीं है, हम ये डिसाइड नहीं कर सकते। तो ये सरासर मिथ है। हमारा लाइफस्टाइल कैसे है, हम क्या खाते हैं, then हमारे बेबी का साइज कैसा है, पोजीशन कैसा है, हमारा बेबी का ग्रोथ कैसा है, ये टोटली डिपेंड करता है उस लेडी पे। उसके साथ उसे कोई हेरिडिटरी हिस्ट्री की जरूरत नहीं है, ये कोई वर्कआउट नहीं करेगा। मेरे केस में मेरी माँ की दोनों भी डिलीवरी बहुत अच्छे से हुई थी, नॉर्मल हुई थी। मुझे बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस आए थे, मैं बेड रेस्ट पे थी। तो ये तो बिल्कुल मैं खुद ही एग्जाम्पल हूँ कि ऐसा कोई नहीं है कि आपकी मम्मी की डिलीवरी बहुत अच्छी हुई, उसकी pregnancy बहुत स्मूथ गई तो आपकी भी pregnancy स्मूथ जाएगी। जी नहीं, ये टोटली मिथ है, अंधविश्वास है, इस पर प्लीज बिलीव मत कीजिए। Then हमारा 12th myth है, न्यूबॉर्न बेबी को और माँ को घर में ही रहना है 40 डेज। फिर उसका वैक्सीनेशन भी आए तो कुछ कुछ घर के लोग उनको बाहर नहीं जाने देते। जी नहीं, ये टोटली मिथ है। हाँ, 40 डेज क्यों बोला जाता है, ऐसा नहीं कि हमें ये फॉलो नहीं करना है, करना है। इसका मैं आपको इलेबोरेट करके बताती हूँ कि ये क्यों बोला जाता है और ये हमें क्यों फॉलो करना है। सी, 40 डेज का ड्यूरेशन है वो pregnant लेडी के लिए एक रिकवरी के लिए बहुत अच्छा होता है। उसने अभी अभी एक बेबी डिलीवर किया है, वो pregnancy के ट्रॉमा से बाहर निकल रही है, उसको ऑलरेडी पेन हो रहा है, उसको नीचे भी पेन होता है, उसके स्टिचेस पे भी पेन होता है, तो उसके लिए वो एक रिलैक्सेशन फेज है। और न्यूबॉर्न बेबी because वो जस्ट अभी अभी बाहर आया है, वो बहुत ज़्यादा डेलिकेट है, उसकी इम्यून सिस्टम अभी डेवलप हो रही है धीरे धीरे, तो उसको बहुत ज़्यादा बाहर नहीं लेके जाना चाहिए because वो इन्फेक्शन के लिए प्रोन है, मीन्स उसको इन्फेक्शन के चांसेस हो सकते हैं। इसलिए बोला जाता है कि न्यूबॉर्न बेबी को और मदर को मिनिमम 40 डेज घर में रहना है। जी हाँ, और ये 40 डेज क्या करते हैं, because एक लेडी ने अभी अभी बेबी डिलीवर किया है तो उसकी पूरी दुनिया चेंज हुई है, उसके लिए ये बहुत नया एक्सपीरियंस है।
वो बहुत सारी चीजें सीख रही है, उसका रूटीन पूरा हिला हुआ है, पूरा डिस्टर्ब है, उसको नींद नहीं मिल रही, उसको समझ में नहीं आ रहा है कि वो बेबी को क्या चाहिए, बेबी को कैसे हैंडल करना है, ये सारी न्यू थिंग्स है। तो वो 40 डेज का ड्यूरेशन उसके एंड उसके बेबी के बॉन्ड फॉर्म होने के लिए बहुत अच्छा होता है, ताकि वो अपने एक रूटीन पे आ जाए, एक सेटल हो जाए, उसको धीरे धीरे समझ में आ जाए कि वो बेबी का कैसे हैंडल कर सकती है। इसलिए वो 40 डेज जो स्पेसिफिकली बोला जाता है ये इम्पोर्टेंट है। बट आफ्टर that कुछ कुछ लोगों में भी घर में 3 महीने मिनिमम बाहर नहीं जाने देते। जी नहीं, ऐसे मत कीजिए, because after pregnancy हम एक डिप्रेशन फेज में आते हैं। मैं भी इससे सफर हो चुकी थी, क्योंकि मुझे बेबी का डायपर चेंज करने में भी डर लगता था कि इतना सा है वो, उसको मैं हाथ लगाऊंगी तो कुछ होगा तो नहीं। जी हाँ, टेंशन आता है, बहुत ज़्यादा डिप्रेशन आता है। बट जैसे ही ये वुमन pregnant लेडी धीरे धीरे सेटल हो जाएगी, उसको रिलैक्सेशन के लिए अपने फ्रेंड्स में जाने दीजिए, उसके घर के बाहर उसको जाने दीजिए, ताकि वो उसका डिप्रेशन थोड़ा थोड़ा कम कर सकेगी और उसको भी बहुत अच्छा फील होगा, थोड़ा सा रिलैक्स फील होगा। तो ये थे सारे मिथ्स आज के वीडियो में जो हमने कवर किए, ये कॉमन मिथ्स है। I hope आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो। ये कॉमन मिथ्स है जो आज मैंने कवर किए हैं। इसके बाद का वीडियो भी प्लीज कंटिन्यूएशन में देखिए, जब भी अपलोड होगा उसमें मैं और ज़्यादा मिथ्स कवर करने वाली हूँ, बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन आप लोगों को आएगी। I hope आज का वीडियो आपको अच्छा लगा। अच्छा लगा या नहीं लगा प्लीज़ मुझे कमेंट कीजिए and please hit the like button. As I always say, it will give me motivation to make new new interesting videos for you. And please share this video, ये बहुत ज़्यादा लोगों को हेल्प करेगा। हमारे इंडिया में बहुत ऐसे मिथ्स हैं जो अभी भी लेडीज़ को परेशान करते हैं, तकलीफ देते हैं, या फिर उनको समझ में नहीं आता कि सीरियसली ये इसमें कोई साइंटिफिक पैकिंग है, हमें ये फॉलो करना है या नहीं करना है। तो प्लीज़ ये वीडियो बहुत ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा मदर्स को इसके बारे में पता होना चाहिए। And please subscribe Mom on Board, as I always say, it will give me a platform on a broader prospect कि आपके साथ में कम्युनिकेट कर सकूँ। And for today is enough. So till then, please be on board and be in touch.